Hello students, welcome to definitesuccesspathshala। मैं रूपाली वर्मा हमेशा एक ही कोशिश करती हूँ कि पढ़ाई के अलावा बहुत सारी चीज़ें आपको और भी इन्फॉर्मेशन देती रहूँ, इसीलिए मैं अक्सर कुछ शॉर्ट्स, कुछ कस्टम वीडियोस आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए लेकर आती रहती हूँ। तो इसी तरीके से हमने दो सीरीज़ शुरू करी है। एक सीरीज़ जो है वो है हमारी मुहावरों की। ये मुहावरे जो आपके लेखन को तो सुधारेंगे ही सुधारेंगे, लेकिन इतने सारे मुहावरे होते हैं, ये इन्फॉर्मेशन भी आपको देंगे। इसके अलावा एक सीरीज़ जैसा कि आप देख रहे हैं वो है कवि और लेखकों के बारे में जानना, जिनके लिखे हम बहुत सारी कविताएं, कहानियां, संस्मरण, लेख पढ़ते तो रहते हैं, लेकिन एक्चुअल में उनका जीवन कैसा रहा, उनकी पढ़ाई कैसी रही, उनके पारिवारिक जीवन कैसा रहा, ये सारी चीज़ें हम नहीं जान समझ पाते। तो इस सीरीज़ में हम इन्हीं कवियों और लेखकों के बारे में सारी चीज़ें जानते हैं। तो आज भी हम ऐसे ही एक लेखक को लेकर आए हैं। आज हमारे लेखक हैं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने जो है इनका नाम ना सुना हो, लेकिन हिंदी साहित्य के क्षेत्र में इनका नाम भी बहुत है। इनकी रचनाएं जो हैं वो बहुत फेमस हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक छोटा सा इंट्रो हम इनका ले लेते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हैं, ये उनकी पिक्चर है। बाय फेस भी आप लोग उनको पहचानने की कोशिश करिए। आगे बढ़ते हैं। नाम है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। जन्म हुआ 27 मई अठारह सौ चौरानबे को, ठीक है, 1894 में। जन्म स्थान है राजनांदगांव छत्तीसगढ़, ठीक है, राजनांदगांव छत्तीसगढ़। मृत्यु हुई 18 दिसंबर 1971, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर, अठारह सौ चौवन में इनका जन्म हुआ, आ, चौरानबे में, और सॉरी चौवन कह रही हूँ, चौरानबे में जन्म हुआ और इनकी मृत्यु हुई 1971 में। मृत्यु, मृत्यु स्थान रहा रायपुर छत्तीसगढ़ में। पेशा अध्यापक, लेखक और पत्रकार, यानी लेखन कार्य तो इन्होंने किया, अध्यापन कार्य भी किया, यानी कि पढ़ाने का कार्य किया, और ये एक पत्रकार भी रहे। पिता हैं इनके पुन्नालाल बख्शी। तो आप ऐसे समझो, पदुमलाल इनका नाम है, पुन्नालाल बख्शी इनका पिता, पुन्नालाल इनके पिताजी का नाम है, बख्शी इनका सरनेम है। पत्नी है इनकी लक्ष्मी देवी। प्रमुख रचनाएं इनकी कौन-कौन सी रही, देखिए, बख्शी ग्रंथावली, प्रबंध पारिजात, पंच पंचपात्र, पद्मावन, मरकंद बिंदु, कुछ बिखरे पन्ने, विश्व साहित्य, हिंदी साहित्य विमर्श, साहित्य शिक्षा, हिंदी उपन्यास साहित्य। तो ये तो उनकी कुछ रचनाएं हैं जो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुई।
भाषा इन्होंने हिंदी भाषा में ही लेखन कार्य किया है। ज्यादातर लेखन कार्य किसमें किया है? हिंदी भाषा में। शैली इनकी है, विविध शैलियों का प्रयोग किया है। जैसे बोलता है कुछ लोग प्रतीकात्मक शैली में लिखते हैं, कोई वर्णात्मक में लिखता है, कोई हास्य व्यंग्यपूर्ण लिखता है। तो इन्होंने बहुत मतलब विभिन्न शैलियों में किया है। मतलब जिस मतलब आप ये कह सकते हो किसी चीज़ का विवेचन भी अच्छा कर लेते हैं तो किसी पे व्यंग भी अच्छा कर लेते हैं, प्रतीक के तौर पर भी चीज़ों को लिखना अच्छे से जानते हैं। तो इनकी पकड़ सभी शैलियों में काफ़ी अच्छी रही। साहित्यकाल इनका द्विवेदी युग रहा है। इन्होंने कौन सी विधाओं में काम किया है? निबंध है, कहानी है, एकांकी है, आलोचना है, बाल साहित्य है। तो ये विधाएं देख के तो हमें यही लगता है कि इन्होंने गद्य साहित्य के क्षेत्र में ज्यादा कार्य किया है। तो गद्य का मतलब क्या हो गया आपका? गद्य जहां पर हम कहानी है, संस्मरण, यात्रा वृत्तांत वगैरह पढ़ते हैं ना, वो उस क्षेत्र में इन्होंने काम किया है। संपादन किया इन्होंने सरस्वती पत्रिका का, ठीक है। तो आप संपादन का मतलब समझ गए कि ये आप पत्रकारिता के क्षेत्र से भी ये जुड़े रहे। जैसा कि हमने देखा कि इनका जो पेशा रहा, ये लेखक भी रहे, अध्यापक भी रहे और पत्रकार भी रहे, तो संपादन के क्षेत्र में ये जुड़े। पुरस्कार एवं साहित्य मिले इन्हें, साहित्य वाचस्पति और डीलिट की उपाधियां इनको मिली हैं। अब पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी का जीवन परिचय हम विस्तृत रूप में देखते हैं, ठीक है। क्या दिया है? पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी का जन्म अठारह सौ चौरानबे, ठीक है, ईस्वी में जबलपुर के खैरागढ़ नामक गांव में हुआ था। इनके पिता पुन्नालाल बख्शी तथा बाबा उमराव बख्शी ये साहित्य प्रेमी थे। तो समझ में आया? देखिए यहाँ पर दो नाम दिए, एक तो पिता का नाम दिया पुन्नालाल और दादाजी का नाम दिया उमराव बख्शी। ये दोनों ही साहित्य प्रेमी और कवि थे। तो बेसिकली आप समझो कि घर का जो माहौल था वो ही साहित्य प्रेमियों का था। हुँ? इनकी माता को ही साहित्य से प्रेम था। परिवार के साहित्यिक वातावरण के प्रभाव के कारण ये विद्यार्थी जीवन से ही कविताएं रचते थे। विद्यार्थी जीवन का यानी कि जब ये स्टूडेंट लाइफ से ही इन्होंने कविताएं लिखना शुरू कर दिया था। बीए पास करते ही इन्होंने सरस्वती में अपनी रचनाएं प्रकाशित कराना आरंभ कर दिया। अब भाई स्टूडेंट लाइफ से लिख रहे हैं, जैसे ही ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ था, यानी कि लिखते लिखते धीरे धीरे इनकी विद्या मतलब इनके लिखने का तरीका काफ़ी अच्छा बढ़ता चला गया। तो एक स्टेज ऐसा आया कि अब इनकी कविताएं जो हैं वो पत्रिकाओं में प्रकाशित होने लगी और वो पत्रिका थी सरस्वती। बाद में सरस्वती के अतिरिक्त अन्य पत्रिकाओं में भी इनकी रचनाएं प्रकाशित होने लगी थी। तो शुरू शुरू में तो सरस्वती, अभी आपने देखा ना इनका जो इनिशियल जो हमने इंट्रो कराया था, इन्होंने संपादन भी किया है सरस्वती पत्रिका का। तो संपादन कार्य तो इन्होंने बाद में किया, लेकिन सबसे पहले अगर ये सरस्वती पत्रिका से जुड़े तो वो किस रूप में जुड़े, इन्होंने अपनी कविताएं उसमें दी। हम्म इनकी कविताएं स्वच्छंदतावादी थी, यानी कि किन्हीं जो नियम कायदे होते हैं उनमें बंधी हुई नहीं, जैसे कविताएं लिखी जाती हैं छंदों में, मातृक भाषाओं में बंधी हुई, वो उस तरीके की नहीं थी, जिन पर अंग्रेजी कवि वाइस वर्थ का स्पष्ट प्रभाव परिलक्षित होता था। बख्शी जी की प्रसिद्धि का मुख्य आधार आधार आलोचना और निबंध लेखन था। तो समझ में आया, ये जो बेसिकली तौर पर लिखते थे ये क्या करते थे, आलोचनाएं लिखते थे। ठीक है, जैसे हम लोग आजकल अगर समझो तो ये क्रिटिक्स जो होते हैं उस तरीके का कार्य करते थे और निबंध लेखन करते थे। साहित्य का ये महान साधक सन 1971 में परलोकवासी हो गया। हम्म तो इन्होंने बहुत काम किया है, आप लोगों ने नाम जरूर नहीं सुना होगा, लेकिन इनका कार्य काफी काबिले तारीफ रहा। चलिए देखते हैं अब इनकी कुछ बख्शी जी की ये कृतियों का विवरण इस प्रकार है। अब ये विवरण क्या है देखिए, निबंध संग्रह है प्रबंध पारिजात, तो निबंध लिखा, कहानी लिखा, आलोचना है, अनुवाद है, काव्य संग्रह है। तो सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं निबंध संग्रह इनके। प्रबंध पारिजात, पंचपात्र, पद्मवन, मरकंद बिंदु, कुछ बिखरे पन्ने, ये सभी क्या है, निबंध संग्रह। संग्रह का मतलब समझिएगा, इसमें उन्होंने बहुत सारे निबंध लिखे, तो एक एक जैसे एक बुक कंपाइल करी गई तो उसमें बहुत सारे निबंधों को प्रकाशित किया गया, तो वो एक निबंध संग्रह कहलाता है। फिर आते हैं कहानी संग्रह, इसमें है झलमला और अंजलि। आलोचनाएं लिखी इन्होंने, विश्व साहित्य, हिंदी साहित्य, विमर्श साहित्य, शिक्षा हिंदी उपन्यास साहित्य, हिंदी कहानी साहित्य। तो ये सभी जिनमें उन्होंने कोई ऐसी चीज़ों को मेंशन किया जो आलोचना थी। भाई हम तारीफ तो बहुत करते हैं, कोई चीज़ पसंद नहीं आई तो उसमें क्या कमी है, क्या चीज़ें हैं, उस पर जब लेख लिखा जाता है तो वो आलोचनाएं कहलाती हैं। अनुवाद किया, यानी कि दूसरी भाषाओं से इन्होंने हिंदी में अनुवाद किया। क्या है, प्रायश्चित और उन्मुक्ति का बंधन, ये दो इनकी जो है अनुवादित रचनाएं हैं। फिर आ जाते हैं काव्य संग्रह। जैसा कि हमने बताया कि इन्होंने गद्य के क्षेत्र में तो काम कर लिया, ये तो हमने, लेकिन काव्य के क्षेत्र में इनका काम बहुत कम रहा, लेकिन काव्य में भी इन्होंने हाथ आजमाया। वो है सतदल और अश्रुदल, ये इनकी काव्य संग्रह है जिसमें बहुत सारी कविताएं इनकी संग्रहित की गई हैं। तो ये हमारे पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी जी, तो देखा आपने ऐसे कवि, ऐसे इसी तरीके से कवि, जैसे हम लोगों ने एक कवि पढ़े थे राजेंद्र प्रसाद जी, जिनको हम राष्ट्रपति के तौर पे तो जानते हैं, लेकिन वो लेखक भी थे ये हम नहीं जानते थे। आज हमने वैसे ही एक कवि पढ़े कि जिनका नाम ही हमने कभी नहीं सुना था, लेकिन उनका इतना योगदान रहा साहित्य के क्षेत्र में। तो इसी तरीके से कुछ चीज़ें जहां हम जानी पहचानी हैं तो कुछ अचंभित कर देने वाली हैं। तो इन सभी की जानकारियां आपको सिर्फ मिल रही हैं definitesuccesspathshala के इसी प्लेटफॉर्म पे। इसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए, जुड़े रहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें अभी हम आपके लिए लेकर आने वाले हैं। फिर से मिलेंगे एक नए कवि या लेखक के साथ में। Thank you for watching, bye bye.